रेल और आईटी मंत्रालय की कमान संभालेंगे Ashwini Vaishnav, जानिए कौन है ये शख्सियत। नमस्कार 108 United news channel lead India में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आरती दुबे। जी हां दोस्तों, देश के सबसे अहम मंत्रालयों में से एक रेल मंत्रालय की जिम्मेदारी एक पूर्व आईएएस अधिकारी को दी गई है। Ashwini Vaishnav को रेल के अलावा आईटी और संचार मंत्रालय का कार्यभार भी सौंपा गया है। पूर्व नौकरशाह Ashwini vaishnaw ने बुधवार को मंत्री पद की शपथ ली थी। हम आपको बताते हैं कि आखिर कौन है देश के नए रेल मंत्री और उन्हें कई अहम मंत्रालयों की जिम्मेदारी क्यों दी गई। राजस्थान के जोधपुर में पैदा हुए इक्यावन वर्षीय वैष्णव ओडिशा कैडर के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहे हैं। भाजपा में होने के बावजूद उन्होंने राज्यसभा चुनाव में ओडिशा के मुख्यमंत्री और बीजू जनता दल के प्रमुख नवीन पटनायक का समर्थन हासिल कर लिया। बीजद के भीतर कई नेताओं ने इसकी आलोचना की थी। आरोप लगाए गए कि पटनायक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के दबाव में झुक गए और वैष्णव का समर्थन कर दिया। वैष्णव 2019 को हुए राज्यसभा चुनाव से सिर्फ छह दिन पहले ही भाजपा में शामिल हुए थे। प्रशासनिक सेवा में रहते हुए उन्होंने बालेश्वर और कटक जिलों के कलेक्टर की जिम्मेदारी निभाई। साल 1999 में आए भीषण चक्रवात के समय उन्होंने बतौर नौकरशाह अपने कौशल का परिचय दिया और उनकी सूचना के आधार पर सरकार त्वरित कदम उठा सकी, जिससे बहुत सारे लोगों की जान बची। वैष्णव ने साल 2003 तक ओडिशा में काम किया और फिर तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में उप सचिव नियुक्त हो गए। वाजपेयी जब प्रधानमंत्री पद से हटे तो वैष्णव को उनका सचिव बनाया गया। आईआईटी से पढ़ाई कर चुके वैष्णव ने 2008 में सरकारी नौकरी छोड़ दी और अमेरिका के व्हार्टन विश्वविद्यालय से एमबीए किया। वापस लौटने के बाद उन्होंने कुछ बड़ी कंपनियों में नौकरी की और फिर गुजरात में ऑटो उपकरण की विनिर्माण इकाइयां स्थापित की। इसी साल अप्रैल में उन्हें भारतीय प्रेस परिषद का सदस्य नामित किया गया। तो दोस्तों, आपको हमारी जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट में जाकर जरूर बताएं। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी से हम आपसे जुड़े रहते हैं और हमारा मनोबल बढ़ता है। धन्यवाद। भारत माता की जय। वंदे मातरम।